हेलो फ्रेंड्स, आपसे आप सभी का स्वागत है हमारे channel learning with Abhinav from Jain में। और आज आज हम पढ़ रहे हैं क्लास एट का साइंस का chapter two five microorganisms friend or foe. चलिए शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, अगर आप पॉन्ड की एक ड्रॉप ऑफ वाटर को माइक्रोस्कोप में ऑब्जर्व करेंगे तो आपको टीनी राउंडेड स्ट्रक्चर मिलेंगे। ये ये इनको माइक्रोब या फिर microorganism कहते हैं। ये बहुत छोटे होते हैं तो इनको हम नेकेड आई यानी ह्यूमन आई, नेकेड आई बेयर बिना माइक्रोस्कोप के नहीं देख सकते। इसको फोर ग्रुप में हम डिवाइड करते हैं, protozoa, bacteria, fungi और एल्गी। तो चलिए देखते हैं। अब है bacteria. Bacteria जो है वो यूनिसेलुलर प्रोकैरियोटिक और microorganisms होते हैं। वो हार्मफुल भी हो सकते हैं और, और यू, यूज़फुल भी हो सकते हैं। Bacteria के अलग अलग शेप्स हैं, जैसे कोकाई, वाइब्रियो, बैसिलस, यहाँ पर आपको दिखाए गए हैं। अगला है probiotics. फ्रेंड्स, probiotics जो है वो लाइव bacteria हो, होते हैं जो हमारी हेल्थ के लिए अच्छे होते हैं। वो डाइजेस्टिव सिस्टम में भी बहुत उपयोगी होते हैं। अगला है fungi. वो सैप्रोफाइटिक यानी डेड मैटर पर फीड करने वाले या फिर पैरासाइटिक ऑर्गेनिजम्स होते हैं जो मोस्टली मल्टी सेलुलर होते हैं और माइक्रोस्कोपिक नहीं होते, लेकिन यीस्ट एक ऐसा fungi है जो यूनिसेलुलर और, और माइक्रोस्कोपिक है। अगला फर्मेंटेशन। तो फर्मेंटेशन फ्रेंड्स एक मेटाबॉलिक प्रोसेस है जो, जिससे शुगर को एसिड या फिर गैस या फिर अल्कोहल में कन्वर्ट किया जाता है। ये कर्ड या फिर एल-, अल्कोहल को बनाने में यूज़ करते हैं। लुइस पास्चर ने इसको डिस्कवर किया था 1857 में। अगला प्रोटोजोन्स। वो माइक्रोस्कोपिक एनिमल्स हो, होते हैं सिंगल सेल्ड जो फ्लैजिलेट्स, सिलिएट्स, स्पोरोजोन्स अलग अलग फॉर्म में होते हैं। उनके कुछ एग्जाम्पल जैसे अमीबा, पैरामाइसियम, प्लाज्मोडियम, यूग्लीना ईटीसी। अब हम देखते हैं यूजेस ऑफ microorganisms. तो उनका अलग अलग यूज है, जैसे preparation of curd, bread and cake, alcohol, wine और एसिटिक एसिड बनाने में, मेडिसिन और वैक्सीन बनाने में, इन्वायरमेंट को क्लीन करने में, सॉइल फर्टिलिटी और हार्मफुल इफेक्ट भी है जैसे डिसीज और फूड पॉइजनिंग। अगला है कि वो हमारे लिए कैसे यूज़फुल है। वो है वो यूज़फुल इसीलिए है क्योंकि वो ऑर्गेनिक वेस्ट जैसे वेजिटेबल पील्स हो गया, एनिमल रिमेन्स हो गया, उनको वो डिकम्पोज करके ह्यूमस में कन्वर्ट करते हैं। और वो मेडिसिन्स के प्रिपरेशन में भी यूज होते हैं। वो सॉइल की फर्टिलिटी को भी बढ़ाते हैं nitrogenfixation का करके, और वो कर्ड को सेट करने में मदद करते हैं।
और कर्ड से cheese, pickles, other food item सब यूज़ होते हैं। जैसे एक लैक्टोबैसिलस जो है वो मिल्क में मल्टीप्लाई करता है, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन करता है और उसको कर्ड में कन्वर्ट करता है। अगला है यीस्ट हमारे लिए कैसे ज़रूरी है। फ्रेंड्स, बेकिंग इंडस्ट्री जैसे ब्रेड, पेस्ट्रीज और केक्स बनाने में ये ज़रूरी क्योंकि फर्मेंटेशन के प्रोसेस में करता है। ये बहुत जल्दी जल्दी रिप्रोड्यूस करता है और सी ओ टू गैस प्रोड्यूस करता है रेस्पिरेशन के समय। डॉग के बीच में जो स्पेसेस होते हैं उसमें कार्बन कार्बन डाइऑक्साइड भर जाती है और उसका वॉल्यूम वॉल्यूम बढ़ा देती है। ये अल्कोहल और वाइन प्रोडक्ट प्रोडक्शन में यूज़ होता है और यीस्ट को fruit juices, grain grains like rice, wheat और बार्ली में भी उगाया जाता है। अब देखते हैं मेडिसिनल यूज। जब जब आप कभी बीमार पड़े होंगे डॉक्टर आपको कुछ एंटीबायोटिक टैबलेट्स दे देते हैं या फिर कैप्सूल्स या फिर इंजेक्शन्स, जैसे एक तो पेनिसिलिन का। तो ये इनके सोर्स जो है वो भी माइक्रोब्स हैं। ये जो मेडिसिन्स हैं वो microorganisms को मल्टीप्लाई करने से रोकती हैं। तो फ्रेंड्स, एक बार क्या हुआ, एक साइंस साइंटिस्ट थे, तो उन्होंने देखा कि वो माइक्रोस्कोप में वो bacteria को ऑब्जर्व कर रहे थे, तो उन्होंने देखा एक एक microorganisms सबको मार रहा था। एक ऐसी ऐसी एक ऐसा लिक्विड प्रोड्यूस कर रहा था, एक ऐसा सब्सटेंस जो दूसरे bacteria को मार रहा था। तो इसको हम एंटीबायोटिक कहते हैं। तो एंटीबायोटिक वह था फ्रेंड्स पेनिसिलिन। तो ऐसे डिस्कवरी हुई थी। स्ट्रेप्टोमाइसिन, टेट्रासाइक्लिन और इरिथ्रोमाइसिन है कुछ एंटीबायोटिक्स के नाम। अब हम देखते हैं harmfulmicroorganisms। तो फ्रेंड्स, जो डिसीज फैलाते हैं उनको हम pathogens कहते हैं, ऐसे microorganisms को। अगला है pathogens in humans. तो pathogens अलग अलग तरीके से आ सकते हैं, जैसे the air we breathe, the water we drink और the the food we eat. तो फ्रेंड्स, माइक्रोबियल डिसीज जो हैं वो इन्फेक्टेड पर्सन से एक हेल्दी पर्सन पर फैलती हैं, जो एयर से, वाटर से, फूड से या फिर फिजिकल कांटेक्ट से, उन्हें हम कम्युनिकेबल डिसीज़ कहते हैं। इन इन डिसीज़ के एग्जांपल जैसे cholera, common cold, chicken pox और टीबी यानी ट्यूबरकुलोसिस। अगला कैरियर्स ऑफ डिसीज। तो फ्रेंड्स, कैरियर डिसीज यानी डिसीज को जो फैलाते हैं, जैसे हाउस फ्लाई एक ऐसे वो वो गार्बेज और एनिमल एक्सक्रीटा पर बैठ जाती है तो pathogens उनकी बॉडीज पर स्टिक यानी चिपक जाते हैं। एक एक और एग्जांपल है फीमेल एनोफिलिस मस्कीटो जो प्लाज्मोडियम को कैरी करता है, जो मलेरिया के लिए रिस्पॉन्डिंग है।
अगला है कि डेंगू वायरस के लिए एडिस मस्कीटो जिम्मेदार होता है क्योंकि वही उसका कैरियर है। अब हम देखते हैं जैसे tuberculosis, measles, chicken pox, polio. तो ट्यूबरकुलोसिस bacteria से होता है, मोड ऑफ ट्रांसमिशन है एयर, और मीजल्स वायरस से एयर, चिकन पॉक्स भी वायरस से या फिर एयर या फिर कॉन्टैक्ट से, वायरस एयर या फिर वाटर। कोलेरा और टाइफाइड दोनों bacteria से होते हैं, वाटर या फिर फूड से इनका ट्रांसमिशन यानी वो फैल सकते हैं। हेपेटाइटिस ए वो वायरस से होता है और वाटर से फैलता है मेनली, और मलेरिया प्रोटो प्रोटोजोन से होता है, प्लाज्मोडियम से और मस्कीटो से फैलता है। अगला है एनिमल्स में, कुछ ह्यूमंस और प्लांट्स में ही नहीं अदर एनिमल्स में भी फैलाते हैं। जैसे पिछले साल हमने एंथ्रेक्स के बारे में पढ़ा था जो शॉर्टेज डिसीज करता है, वो bacteria होता है। और foot and mouth disease cattle की वो वो भी एक वायरस से होती है। अगला है plant disease. Plant plant disease भी अलग अलग, जैसे सिट्रस कैंकर जो सिट्रस प्लांट्स में होता है, जैसे ऑरेंज हो गया, लेमन हो गया। microorganism जैसे bacteria या और air, rust of wheat, wheat में जब रस्ट लग जाती है वो एक fungi की वजह से होता है। मोड ऑफ ट्रांसमिशन जैसे एयर या फिर इन्फेक्टेड सीड्स, जैसे येलो विन मोज़ेक और विन और ऑफ भिंडी, जब भिंडी बहुत येलो येलो हो जाती है एक वायरस से होता है और एक इंसेक्ट ये ट्रांसमिशन होता है। अगला है vaccine. तो फ्रेंड्स जब कोई डिसीज कैरिंग माई माइक्रोब बॉडी में बॉडी में आता है तो बॉडी उसके खिलाफ एंटीबॉडीज प्रोड्यूस करती है उसको उस इन्वेडर से लड़ाई करने के लिए, और और बॉडी इस वे को रिमेंबर करती है ताकि अगली बार आए तो वो अच्छे से लड़ाई कर पाए। तो तो फ्रेंड्स वैक्सीन से बहुत बहुत कम pathogens होते हैं जो जो एंटीबॉडीज़ का प्रोडक्शन ट्रिगर यानी शुरू कर, कर, करवा देते हैं, वो बॉडी को हार्म नहीं करते हैं। हम देखते हैं food poisoning. Friends food food poisoning food poisoning ऐसे फूड खाने से हो सकती है जो माइक्रो और ऑर्गेनिजम्स द्वारा स्पॉइल कर दिए हों यानी ख़राब कर दिए गए हों। फूड में कभी कभी जब वो ग्रो करते हैं तो टॉक्सिक सब्सटेंस यानी हानिकारक सब्सटेंस से वो प्रोड्यूस करते हैं, तो हमें प्रिवेंट करना बहुत ज़रूरी है। अगला है कि salt and edible oils, salt और खाने के लायक ऑयल्स कॉमन केमिकल्स हैं जो माइक्रोब्स की ग्रोथ को चेक करने के लिए यूज़ करें, उनको हम प्रिजर्वेटिव्स कहते हैं। अब है some common methods. Preservation by common salt. Friends meat और फिश को ड्राई सॉल्ट से कवर कर दिया जाता है bacteria की ग्रोथ को करने के लिए, क्योंकि साल्टिंग जो है वो फ्रेंड्स आंवला, रॉ मैंगोज, टैमरिंड में भी यूज़ किया जाता है। अगला है प्रिजर्वेशन बाय शुगर। तो फ्रेंड जैम, जेलीज और स्क्वैशेस में शुगर से, क्योंकि वो शुगर जो है वो मॉइस्चर कंटेंट को घटा देता है, इसीलिए वो bacteria उसमें ग्रो नहीं कर पाते हैं और सॉइल स्पॉइल भी नहीं कर पाते हैं। अगला है preservation by oil and vinegar. तो इससे क्या क्या होता है, स्पॉइलेज ऑफ पिकल्स बच जाती है क्योंकि वो ऐसे इन्वायरमेंट में bacteria जो स्पॉइल करते हैं वो नहीं नहीं रह, रह सकते हैं। वेजिटेबल, फ्रूट, फिश और मीट को इस मेथड से प्रिजर्व किया जाता है। होट तो फ्रेंड्स पाश्चराइजेशन ये है कि सबसे पहले उसको हीट हीट कर दिए तो उसके बाद सडनली चिल कर दिया जाता है, तो ऐसे जो है वो माइक्रोब जो है वो ग्रोथ नहीं कर पाते हैं। इसको लुई लुइस पाश्चर जो ग्रेट साइंटिस्ट है उन्होंने किया था, तो उन्होंने फर्मेंटेशन भी डिस्कवर किया, ये भी डिस्कवर किया, तो इसीलिए इसको उनके ऑनर में पेस्चराइजेशन कहा जाता है। अगला है नाइट्रोजन साइकिल। फ्रेंड आप सभी को पता है कि हमारे एटमॉस्फेयर में 78% नाइट्रोजन गैस है। तो नाइट्रोजन जो है वो सभी ऑर्गन जैसे वो प्रोटीन का पार्ट होती है, क्लोरोफिल, न्यूक्लिक एसिड और विटामिन का पार्ट होती है। The process by which nitrogen cycles in the earth is called nitrogen cycle. जिस प्रोसेस से नाइट्रोजन चक्कर लगाता है अर्थ में उसे हम नाइट्रोजन साइकिल कहते हैं। तो फ्रेंड्स हमारा है नाइट्रोजन साइकिल। तो फ्रेंड्स एटमॉस्फेयर में ये देखिए नाइट्रोजन है, तो वो दो तरीके से आ जाती है, जैसे एक लाइटनिंग से, तो लाइट लाइटनिंग से बहुत कम आती है, और मेनली bacteria से, तो bacteria उसको सॉइल में डाल लेते हैं बैक प्लांट्स के लिए, तो वो तो प्लांट्स जो है वो ग्रो करते हैं, फिर एनिमल्स उनको खा लेते हैं, जैसे ये आपको बर्ड दिखाई गई है। तो जब बर्ड जब वो मर जाते हैं तो डी डिकम्पोजर जो होते हैं वो ना वो सॉइल को नाइट्रोजन वा, वापस कर देते हैं। तो या तो या तो जो सॉइल है वो एटमॉस्फेयर में bacteria उसको फिर से डीनाइट्रिफिकेशन कर, कर देते हैं, यानी उसको फिर से नाइट्रोजन बना देते हैं, या फिर उसको एनर्जी प्रोवाइड करने के लिए नए प्लांट्स को दे देते हैं। तो ऐसे नाइट्रोजन साइकिल चलते जा, जाता है। तो अग, तो फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और शेयर शेयर कर दीजिएगा अपने अपने स्टडी ग्रुप्स में, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा ऐसी वीडियोस के लिए। Thank you very much.